उसमें भी हमारे कौन सहायता करता है? पाठ्य पुस्तक। नेक्स्ट है गृह कार्य के लिए उपयोगी। पाठ्य पुस्तक की सहायता से क्या करते हैं हम? होमवर्क देते हैं और जिसके द्वारा शिक्षकों के को, छात्रों को गृह कार्य दिए जाते हैं और जो इन गृह कार्य को क्या करते हैं, गृह कार्य पुस्तिका में हल करते हैं और किसकी सहायता से करते हैं? पाठ्य पुस्तक की सहायता से। नेक्स्ट है पुनरावृत्ति में सहायक। पाठ्य पुस्तक के माध्यम से हम क्या कर सकते हैं, अपने ज्ञान की पुनरावृत्ति कर सकते हैं, उसकी बार बार जिसकी हम आवृत्ति करते हैं वही पुनरावृत्ति होती है, ठीक है ना। और हम उन सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं का अध्ययन भी करते हैं जो हमारे लिए क्या होते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं, जिसको हम अच्छे से सीख सकते हैं और प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट, अध्ययन आदतों का विकास। जो हमारी आदत है उसमें हमें अध्ययन का, अध्ययन की आदतों का भी विकास होता है। मीन्स हम कंटिन्यू क्या करते हैं, स्टडी करते हैं जो हमारे हमारे इंटरेस्टेड एटीट्यूड, एप्टीट्यूड, इंटेलिजेंस के अनुसार होते हैं और जो हमारे अंदर अच्छी हैबिट्स का क्या करते हैं, निर्माण करते हैं। नेक्स्ट है ज्ञान के हस्तांतरण में सहायक। जैसा पहले भी बताया था, जो हमारा ज्ञान का हस्तांतरण होता है एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, वो टेक्स्ट बुक के माध्यम से ही होता है और ये एक इम्पॉर्टेंट सोर्सेज है किसका, नॉलेज का। नेक्स्ट है अतीत के ज्ञान की जानकारी। हम टेक्स्ट बुक की सहायता से ही पार्ट्स को सम, जो हमारा पास्ट था, पास्ट में कौन-कौन सी ऐसी घटनाएं घटित हुई है, जो भी इमारतें हैं, दस्तावेज हैं या शासन प्रणाली, इन सभी का अध्ययन हम किसके द्वारा कर सकते हैं, पाठ्य पुस्तक के द्वारा कर सकते हैं। फिर है पाठ्य पुस्तकें मितव्ययी होती है। मितव्यय यानी कि हम एक ही बार किसी भी पुस्तक को खरीदते हैं और उसके बाद उसका हम बार-बार प्रयोग कर सकते हैं। जैसे हमने क्या किया, उस पुस्तक से ज्ञान अर्जित किया, उसके बाद अगर वो उस पुस्तक कोई और अपने पास लेंगे और उससे अध्ययन करेंगे तो वो भी ज्ञान अर्जित करेंगे। यानी कि एक ही बार खर्च करके बार-बार हम जो भी हमारे अनावश्यक खर्च होते हैं उससे बच जाते हैं। नेक्स्ट है पाठ्य पुस्तक निर्देशक की भांति एक मार्गदर्शक है। मार्गदर्शक है यानी कि जो हमें गाइडेंस करते हैं समय समय पर, है ना। वैसे ही पाठ्य पुस्तक भी हमें सही मार्गदर्शन कराती है कि जैसे हमारा पथ प्रदर्शक होगा तो वो हमें किसी भी क्षेत्र विशेष की जानकारी देते हैं, सही निर्देश देते हैं और निश्चित रूप से उसका परिणाम कैसा होता है, अच्छा होता है। वैसे ही टेक्स्ट बुक के द्वारा हमें सही दिशा निर्देश मिलते हैं जिससे हम किसी भी प्रकार की विषय वस्तु का अच्छे से सामना।